प्रिय दर्शकों, यूं तो सनातन धर्म से संबंध रखने वाला प्रत्येक व्यक्ति अपनी इच्छा और श्रद्धा के अनुसार किसी भी देवी देवता की आराधना कर सकता है। इसके बावजूद isht dev की पूजा का विशेष महत्व होता है, लेकिन बहुत से लोग होते हैं जिन्हें अपने isht dev नहीं पता है। तो इस वीडियो में हम आपको राशि के मुताबिक बताएंगे कि आपके isht dev kaun है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार isht dev की पूजा करने से व्यक्ति को अच्छे और शुभ फल की प्राप्ति होती है। जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति के लिए लोग अपने तौर तरीकों से अपने isht dev की पूजा अर्चना करते हैं। आप अपनी राशि के द्वारा भी अपने isht dev का पता लगा सकते हैं और उनकी पूजा करने से आपको विशेष लाभ मिल सकता है। आइए जानते हैं कि आपकी राशि के अनुसार कौन है आपके isht dev. इससे पहले मैं प्रभु श्री राम जी और माता सीता जी से प्रार्थना करता हूं, जो भी दर्शक इस वीडियो को देख रहे हैं उनको और उनके माता पिता को और समस्त परिवार को अच्छा स्वास्थ्य तथा दीर्घायु होने का आशीर्वाद दें। तो चलते हैं अपने वीडियो की ओर। मेष और वृश्चिक राशि के isht dev. जिन लोगों की राशि मेष या वृश्चिक होती है उनके स्वामी मंगल होते हैं और मंगल ग्रह का के स्वामी हनुमान जी और प्रभु श्री राम को माना जाता है। ऐसे में इन राशियों के isht dev हनुमान जी और प्रभु श्री राम हुए। मिथुन और कन्या के isht dev. मिथुन और कन्या राशि का स्वामी बुध ग्रह को माना गया है। वहीं बुध ग्रह के स्वामी गणेश जी और विष्णु जी माने गए हैं। ऐसे में मिथुन और कन्या राशि के जातकों को इनकी पूजा से लाभ मिलता है। kark rashi के isht dev. kark rashi का स्वामी ग्रह चंद्रमा होते हैं और इन लोगों के isht dev शिव जी हैं। ऐसे में इन राशियों को महादेव की पूजा करनी चाहिए। तुला और वृषभ के isht dev. जिन लोगों की राशि तुला या वृषभ होती है उस राशि के स्वामी शुक्र ग्रह होते हैं और आराध्या मां दुर्गा होती हैं। इसलिए इन राशि के जातकों को दुर्गा मां की पूजा करने से विशेष लाभ प्राप्त हो सकता है। Singh rashi के isht dev. Singh rashi के स्वामी सूर्य देव होते हैं और आराध्य हनुमान जी और मां गायत्री मानी जाती हैं। ऐसे में Singh rashi को हनुमान जी और मां गायत्री की आराधना से शुभ फलों की प्राप्ति हो सकती है। धनु और meen rashi के isht dev. धनु और meen rashi के जातकों के स्वामी देव बृहस्पति हैं और बृहस्पति के स्वामी विष्णु जी और देवी लक्ष्मी माने गए हैं।
ऐसे में इन राशि के जातकों के लिए विष्णु जी और लक्ष्मी जी की पूजा करना विशेष फलदायी होता है। मकर और Kumbh rashi के ईष्ट देव। अगर किसी व्यक्ति की राशि मकर या कुंभ में से एक है तो ऐसे में उनके गृह स्वामी शनि हुए। वहीं शनि के स्वामी हनुमान जी और शिव जी माने जाते हैं। तो ऐसे में हनुमान जी और शिव जी की विशेष कृपा इन राशियों पर बनी रहती है। जानकारी के लिए बता दें कि ईष्ट देव की पहचान कुंडली के पंचम भाव से की जाती है। ज्योतिष शास्त्र की माने तो आपके जन्म की तारीख, आपके नाम के पहले अक्षर की राशि या जन्म कुंडली की राशि के आधार पर ईष्ट देव की पहचान की जा सकती है। अरुण संहिता, जिसे लाल किताब के नाम से भी जाना जाता है, इसके अनुसार व्यक्ति के पूर्व जन्म में किए गए कर्म के आधार पर ईष्ट देवता का निर्धारण होता है और इसके लिए जन्म कुंडली देखी जाती है। कुंडली का पंचम भाव ईष्ट का भाव माना जाता है। इस भाव में जो राशि होती है उसके ग्रह के देवता ही हमारे ईष्ट देव कहलाते हैं। ईष्ट देव की पूजा करने से ये फायदा होता कि कुंडली में चाहे कितने भी ग्रह दोष क्यों न हो, अगर ईष्ट देव प्रसन्न है तो यह सभी दोष व्यक्ति को अधिक परेशान नहीं करते। तो दोस्तों, अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो और हमारे समझाने का तरीका अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे पिछले वीडियो बारह राशियों के बारह ज्योतिर्लिंग को जरूर देखिए। वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। जय श्री सीताराम जी की।